नमस्कार मित्रों, मैं Parvind Kumar Verma, शैक्षणिक परामर्शदाता, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज। चूँकि कोविड नाइन्टीन का दौर जारी है, लेकिन शिक्षा का जो क्षेत्र है वो निर्बाध रूप से निरंतर गतिमान है। इसी गतिमान की कड़ी में मैं आपके बीच B Ed S C zero three का पाठ्यक्रम के सेवन यूनिट का एक प्रकरण दृष्टिबाधिता एवं न्यून दृष्टि की परिभाषा एवं उसके वर्गीकरण पर बातचीत करने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। चूँकि प्रकृति द्वारा प्रदत्त सबसे महत्वपूर्ण वस्तु मानव है और मानव के साथ उसके जो अंग हैं वो उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जैसे आँख। तो आँख मानव का सबसे महत्वपूर्ण अंग कह सकते हैं, जो कि देखने की सारी प्रक्रियाओं को संचालित करता है और उसी के माध्यम से हम किसी भी वस्तु को देखने का प्रयास करते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसी चीज़ें होती हैं कि हम उन चीज़ों को, किसी भी वस्तु को देखने में अक्षम हो जाते हैं। लेकिन क्या हम कभी सोच पाते हैं कि ये क्यों होती हैं, कैसे होती हैं? अगर हम किसी वस्तु को नहीं देख पाते हैं या हम देख पाने में अपने आप को अक्षम महसूस कर रहे हैं या हम देखने की कोशिश तो करते हैं लेकिन वो स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, तो हमें इस बारे में क्या सोचना चाहिए? तो आज हम इसी प्रकरण को लेकर के आपके बीच हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे कि हम दृष्टिबाधिता किसको बोलते हैं। तो एक प्रश्न उठता है कि दृष्टिबाधा है क्या? तो जब हम आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं तो आपको दो तीन शब्द हमेशा मिलते रहेंगे कि दृष्टि बाधा क्या है, दृष्टि अक्षमता क्या है, दृष्टि दिव्यांगता क्या है। जो भी आप एक नए नए टर्मिनोलॉजी जोड़ते हैं वो आपको मिलता रहेगा। लेकिन अगर हम एक सामान्य प्रचलन में, ये एक सामान्य दृष्टिकोण से आगे बढ़ने का प्रयास करें तो पहले हम स्पष्ट कर लें कि दृष्टि बाधा क्या होती है, दृष्टि अक्षमता क्या होती है। तो हम सामान्य रूप से ये कहना चाहें कि दृष्टि अक्षमता से अभिप्रेत वह प्रक्रिया है जो आपके देखने की प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न करती हो, उसे हम दृष्टि बाधा बोलते हैं। लेकिन इसको समझने के लिए बहुत सारी परिभाषाएं उपलब्ध हैं, कुछ विधिक परिभाषाएं हैं, कुछ शैक्षणिक परिभाषाएं हैं। लेकिन हम दोनों को अगर समझने का प्रयास करें तो हम ये देखने का प्रयास करते हैं कि हम किस व्यक्ति को दृष्टिबाधित बोलें, किस व्यक्ति को न्यून दृष्टि बोलें, किस व्यक्ति को हम दिव्यांग बोलें, किस व्यक्ति को हम एक दूसरे से अलग बोलें, तो इसको हमें समझना पड़ेगा।
और इसको हम कुछ परिभाषाओं के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। तमाम पहले से बहुत सारी चीज़ें विद्यमान थीं, उन्हीं सारी चीज़ों को लेकर के हम आगे बढ़ते गए। एक दौर ऐसा भी आया कि लोग सोचते थे कि दृष्टि बाधा होती क्या है। लोग सामान्य शब्दों में कहते हैं कि जो कोई व्यक्ति किसी वस्तु को देख न पाए उसको हम दृष्टिबाधित बोलते हैं। सही है, ये भी गलत नहीं है। लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं, एक मानक या एक दूरी या एक बिंदु के बाद अगर देखने की क्षमता आप में विद्यमान नहीं है तो हम उसको दृष्टिबाधित बोलते हैं। तो आइए हम आपके बीच कुछ परिभाषाओं के माध्यम से दृष्टिबाधा को समझने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में दृष्टिबाधा होती क्या है। उन चीज़ों को हम थोड़ा सा समझने से पहले हम इम्पेरीमेंट, डिसेबिलिटी और हैंडीकैप्ड को समझने का प्रयास करते हैं कि इम्पेरीमेंट क्या होता है, डिसेबिलिटी क्या होती है और हैंडीकैप्ड क्या होता है। जैसे इम्पेरीमेंट, तो इम्पेरीमेंट का मतलब ये है कि जैसे मेरे एक आंख में चोट लग गया तो मेरी आंख क्षति हो गई, तो जब क्षति हो गई तो इसको हम बोलते हैं इम्पेरीमेंट। इसी क्षति के कारण मैं किसी वस्तु को देखने में अक्षम हो गया, मैं किसी वस्तु को देख नहीं पा रहा हूँ, तो इसको बोलेंगे डिसेबिलिटी। लेकिन जो हमारी क्षति हुई है उस क्षति के कारण मैं किसी वस्तु को देख नहीं पा रहा था, अब वो हमारी शारीरिक अस्थायित्व का रूप धारण कर ली। लेकिन क्या कि जो मेरे आँख में चोट लगा था, अब उस चोट के कारण मैं किसी वस्तु को देखने में अक्षम हो गया अस्थायी रूप से, उसको हम बोलते हैं विकलांगता या आज के टर्मिनोलॉजी में दिव्यांगता। लेकिन इससे हम आगे बढ़ करके दृष्टि दिव्यांगता की परिभाषा को समझने का प्रयास करते हैं कि पीडब्ल्यूडी एक्ट के अनुसार दृष्टि की दिव्यांगता क्या होती है। पर्सन विद डिसेबिलिटी 1995 के अनुसार जो दृष्टिबाधा की परिभाषा दी गई है उससे दृष्टिबाधित व्यक्ति से अभिप्रेत उस व्यक्ति से है जो निम्न में से किसी से प्रभावित हो। जैसे पहला, पूरी तरीके से दृष्टिबाधित, जो व्यक्ति किसी भी तरीके से किसी वस्तु को देखने में अक्षम हो उसे हम दृष्टिबाधित बोलते हैं। दूसरी कंडीशन क्या है कि किसी भी व्यक्ति की विजुअल इक्विटी या दृष्टि तीक्ष्णता करेक्ट करेक्टिंग लेंसों के उपयोग के बाद भी सिक्स बाई सिक्सटी या ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड से अधिक न हो। तीसरा है फील्ड ऑफ विजन, व्यक्ति के जो दृष्टि का क्षेत्र है वो 20 डिग्री या उससे कम हो। हम यहाँ पर थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे कि ये सिक्स बाई सिक्सटी और ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड क्या होता है। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति किसी भी वस्तु को अगर 200 फीट से आसानी से देख सकता है, उसी वस्तु को एक दृष्टिबाधित व्यक्ति को देखने के लिए 20 फीट की सीमा क्षेत्र के अंतर्गत आना होता है। इसको हम बोलते हैं विजुअल एक्विटी। अब ये फील्ड ऑफ विजन क्या होता है, तो एक जो सामान्य मानव होता है, एक जो सामान्य दृष्टि वाला व्यक्ति होता है वह अपनी आँख से बिना गर्दन हिलाए हुए 180 डिग्री देख सकता है, अपने आँख के केवल गोलक को घुमा करके। लेकिन जो दृष्टिबाधित व्यक्ति होता है वो अपनी पूरी गर्दन सीधी करते हुए दृष्टि क्षेत्र केवल 20 डिग्री ही देख सकता है, उसको हम दृष्टिबाधित के कैटेगरी में रखते हैं। जैसा कि आप चार्ट के माध्यम से देख सकते हैं कि उसमें सिक्स बाई सिक्सटी या ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड किस किस रूप में कहाँ कहाँ है, तो उसी जैसे ऊपर वाला बड़ा ए है तो वो 200 फीट की दूरी से अगर हम उसको देख रहे हैं तो उसी अक्षर को एक दृष्टिबाधित व्यक्ति को देखने के लिए 20 फीट की दूरी तक आना पड़ता है, इसलिए हम उस व्यक्ति को दृष्टिबाधित बोलते हैं। अगली जो परिभाषा के आधार पर हम समझने का प्रयास करते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने जो परिभाषा दी है उस परिभाषा के आधार पर हम यह समझने का प्रयास करते हैं कि और कौन से व्यक्ति हो सकते हैं जिनको हम दृष्टिबाधिता के क्षेत्र में रख सकते हैं। तो उन्होंने उसको दो भागों में विभाजित करके दिया है। एक उन्होंने बताया कि डिस्टेंस विजन इम्पेयरमेंट, इसके अंतर्गत इन्होंने चार भागों में दृष्टिबाधिता को डिवाइड किया। पहला उन्होंने बोला कि माइल्ड विजन इम्पेयरमेंट, ये क्या होते हैं? तो माइल्ड विजन इम्पेयरमेंट जिनकी विजुअल एक्विटी सिक्स बाई ट्वेल्व, जैसा कि आप पिछले चार्ट स्नेल चार्ट जो है उसके अंतर्गत आप देखेंगे तो वो चीज़ें आपको समझ में आएंगी कि अच्छा जो माइल्ड विजन इम्पेयरमेंट का व्यक्ति है उसकी विजुअल इक्विटी कितनी है, वो किस प्रकार से अपने कार्य को संपन्न करता है। उसी प्रकार से दूसरा है मॉडरेट विजन इम्पेयरमेंट, इसके अंतर्गत जो व्यक्ति की विजुअल इक्विटी होती है वो सिक्स बाई एटीन होती है। अगला जो सीवियर विजन इम्पेयरमेंट व्यक्ति होता है उसकी जो विजुअल एक्विटी होती है वो सिक्स बाई सिक्सटी होती है। चौथा जो पूरी तरीके से ब्लाइंड होता है व्यक्ति, जो कि प्रकाश को भी समझ नहीं पाता है, उसकी विजुअल इक्विटी थ्री बाई सिक्सटी होती है। दूसरा जो कैटेगराइजेशन डब्ल्यू एच ओ ने किया है नियर विजन इम्पेयरमेंट की, इसके अंतर्गत हम बहुत सारी चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं कि हम नियर विजन इम्पेयरमेंट किसको बोलते हैं। तो इसके अंतर्गत विजुअल एक्विटी जो होती है N six R M point zero eight with existing correction, इसके आधार पर कोई भी व्यक्ति का जो अनुभव होता है, जो दृष्टि के उपयोग के बाद जो उसका अनुभव होता है, उसको हम अगर उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करें तो एक व्यक्ति के दृष्टि क्षमता के संरक्षण एवं उपचार के हस्तक्षेप से निर्धारित होता है कि कोई व्यक्ति की जो नियर विजन इम्पेयरमेंट है वो कितनी है। दूसरा कि उस व्यक्ति का रिहेबिलिटेशन कैसा है। रिहेबिलिटेशन से तात्पर्य यह है कि उस व्यक्ति को दृष्टि के प्रयोग से होने वाले कार्य को करने में कितने असिस्टिव डिवाइसेस, कितने उसके टूल्स या अप्लायंसेस का उपयोग होता है, जिससे कि वह दृष्टि से संबंधित सारे कार्य को करने में सक्षम हो जाए। या हम और उदाहरण से समझ सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को किसी असिस्टिव डिवाइस के माध्यम से या उसके ओरिएंटेशन मोबिलिटी को किसी डिवाइस के माध्यम से अगर सक्षम बना दिया जाए तो उसके नियर विजन इम्पेयरमेंट को दूर किया जा सकता है। ऐसे ही बहुत सारे अनुभव हैं, जैसे अगर किसी व्यक्ति को किसी बिल्डिंग में, किसी ट्रांसपोर्ट पर, किसी अन्य पब्लिक प्लेस पर आने जाने की कोई समस्या हो तो उस समस्या को भी हम इसके माध्यम से दूर करने का प्रयास करते हैं। चूँकि डब्ल्यू एच ओ की जो परिभाषा है वो एक बहुत ही अनुभव और बहुत ही नवाचार और एक तरीके से चिकित्सकीय क्षेत्र में हुए शोध के माध्यम से प्रस्तुत करने का प्रयास किया गया है। लेकिन फिर भी हम समझने का प्रयास करते हैं कि ये जो कैटेगराइजेशन डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किया गया है वो दृष्टिबाधित व्यक्तियों के लिए सुसंगत साबित हो रहा है। लेकिन भविष्य में इसमें भी और करेक्शन के आसार हैं जो निकट भविष्य में तय होगा कि इसकी और भी परिभाषाएं किस तरीके से हो सकती हैं। आगे जब हम देखते हैं जो national programme for control of blind, इन्होंने जो दृष्टिबाधिता की परिभाषा दी कि फिंगर काउंट, जैसे किसी व्यक्ति को किसी भी चीज़ को दिखाने के लिए अगर 6 मीटर या 20 फीट की दूरी से अगर हम किसी भी चीज़ को दिखाते हैं, जैसा हम पिछले परिभाषा में समझने का प्रयास किए थे ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड को, उसी के परिदृश्य में हम इनकी परिभाषा को समझने का प्रयास करेंगे कि जैसे किसी व्यक्ति को 6 मीटर दूर से अपने केवल उंगली को आप दिखाइए कि ये कितनी उंगली है, अगर वो व्यक्ति उसको काउंट करने में सक्षम है तब तो वो जनरल व्यक्ति है, अदरवाइज़ वो Blindness की श्रेणी में आ सकता है। तो इसको और भी हम स्पष्ट तरीके से समझने का प्रयास करते हैं कि उसके जो फील्ड ऑफ विजन है वो 20 डिग्री या उससे भी कम हो सकते हैं जो समान आँख है उसकी अपेक्षा। इस प्रकार से जब हम देखते हैं कि दृष्टिबाधिता की जो परिभाषाएं हैं वो किस-किस तरीके से व्यक्ति को समझने और सोचने में मजबूर करता है कि जो चिकित्सकीय रूप से स्नेल चार्ट के माध्यम से जो मानक तैयार किया गया है उस मानक में हम कहाँ अपने आप को समेटते हैं, अपने आप को कहाँ हम समाहित पाते हैं, वो आपको बताता है कि आप दृष्टिबाधित हैं या दृष्टिबाधित नहीं हैं। लेकिन कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं कि पूर्णतः दृष्टिबाधित नहीं होते हैं, तो उनके पास क्या समस्याएं होती हैं, देखने का प्रयास भी करता है लेकिन वो स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है, एक स्पष्ट रूप से देख भी पाता है लेकिन दूर से नहीं देख पाता है। वो सारी चीज़ों को कर लेता है लेकिन जब वो चीज़ों को समझने का प्रयास करता है तो उसकी जो दृष्टि क्षमता है वो कम होती है। तो उसकी दृष्टि क्षमता के आधार पर या कह सकते हैं उसके विजुअल इक्विटी के आधार पर परिमापन स्नेलन चार्ट के माध्यम से करते हैं तो उस व्यक्ति को हम न्यून दृष्टि बोलते हैं। न्यून दृष्टि से क्या तात्पर्य है, या आंशिक दृष्टि या पार्शियली ब्लाइंड। आंशिक दृष्टि दोष ग्रस्त व्यक्ति वह है जिसमें सुधारक लेंसों के साथ बेहतर नेत्र में दृष्टि तीक्ष्णता विजुअल इक्विटी 20/70 और 20/200 के बीच हो। मतलब जो मैं 20/70 कह रहा हूँ वो उसी विजुअल इक्विटी के आधार पर सेट होता है जो पहले मैंने बताया था। किसी व्यक्ति को किसी वस्तु को कोई वस्तु 200 फीट से देख लेता है, उसी व्यक्ति उसी वस्तु को देखने के लिए व्यक्ति को 20 फीट के दायरे में आना पड़ता है, उसको हम न्यून दृष्टि बोलते हैं। अगली बात जब हम समझने का प्रयास करते हैं कि अब और कौन से व्यक्ति को हम न्यून दृष्टि बोल सकते हैं, तो इसमें हम देखते हैं कि पी डब्ल्यू डी एक्ट 1995 के अनुसार जो न्यून दृष्टि की परिभाषा दी गई है वह इस प्रकार है कि कम दृष्टि वाला व्यक्ति से ऐसा कोई व्यक्ति अभिप्रेत है जिसकी उपचार या मानक अपरिवर्तनीय संशोधन के पश्चात भी दृष्टि क्षमता का ह्रास हो गया हो, किंतु जो समुचित सहायक युक्ति से किसी कार्य की योजना या निष्पादन के लिए दृष्टि का उपयोग करता है या उपयोग करने में संभाव्य रूप से समर्थवान होता है, उसको हम न्यून दृष्टि के व्यक्ति कह सकते हैं। लेकिन आगे जब हम बात करते हैं कि न्यून दृष्टि को और हम किस तरीके से समझने का प्रयास करें, तो आर पी डब्ल्यू डी एक्ट 2016 ने न्यून दृष्टि से ऐसी स्थिति अभिप्रेत किया है जिसमें व्यक्ति के निम्न में से कोई भी स्थिति होती है। जैसे हम समझ सकते हैं कि बेहतर आँख में सर्वाधिक संभव सुधार के साथ सिक्स बाई एटीन से अनाधिक, ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड से कम से थ्री बाई सिक्सटी तक या टेन बाई ट्वेंटी स्नेलन चार्ट तक दृष्टि तीक्ष्णता। दूसरा है 40 डिग्री से कम या 10 डिग्री तक की कक्षांतरित दृष्टि की क्षेत्र परिसीमा। इसको भी हम उसी रूप में समझने का प्रयास करेंगे जैसा हमने दृष्टिबाधिता के क्षेत्र में समझने का प्रयास किए थे कि किस व्यक्ति को हम कह सकते हैं। जैसा कि आप चार्ट के माध्यम से देख सकते हैं, इस फिगर पर जो चीज़ें समाहित हैं, उस फिगर जो प्रस्तुत हैं, उसको भी आप समझने का प्रयास करेंगे तो ये चीज़ें आपको स्पष्ट होंगी कि हाँ, वास्तव में कौन से व्यक्ति को हम किस रूप में न्यून दृष्टि का बोल सकते हैं। क्या केवल वह कुछ चीज़ों को नहीं देख पाता है, इसलिए हम उसको बोलें कि ये न्यून दृष्टि क्या है, या हम कुछ उसको उपाय दे करके, उपाय या कोई उपकरण या फिर कोई सहयोग या किसी भी तरीके का एडिशनल सपोर्ट दे करके अगर व्यक्ति के दृष्टि से संबंधित किसी कार्य को हम संपन्न कराने में सक्षम होते हैं तो उस व्यक्ति को हम न्यून दृष्टि का बोल सकते हैं। ये सारी प्रक्रिया व्यक्ति के दृष्टि तीक्ष्णता पर आधारित होती है। आगे हम देखने का प्रयास करें कि हम किस व्यक्ति को आ, हम बोल सकते हैं कि वो ब्लाइंड है, हम किस व्यक्ति को बोल सकते हैं वो Low vision है। तो आइए हम इस चार्ट के माध्यम से उसके कैटेगरी को समझने का प्रयास करते हैं कि कौन सा व्यक्ति न्यून दृष्टि का होगा, कौन सा व्यक्ति पूरी तरीके से ब्लाइंड होगा। हम इसका Classification किस आधार पर करते हैं, आप चार्ट के माध्यम से समझने का प्रयास करिएगा कि ये जो six eighteen, six sixty, six sixty ये जितनी सारी चीज़ें हैं वह स्नेल चार्ट के माध्यम से प्रस्तुत की गई हैं। पहले कैटेगरी में हम देख रहे हैं कैटेगरी वन में उसकी जो विजुअल इक्विटी है सिक्स बाई एटीन से सिक्स बाई सिक्सटी, जो हम परिभाषा के माध्यम से समझने का प्रयास किए थे कि इस कैटेगरी का व्यक्ति किस में आता है, वो पूरी तरीके से ब्लाइंड नहीं है, वो Low vision में आएगा। लेकिन जैसे हम कैटेगरी टू की बात करते हैं कि अगर किसी व्यक्ति की दृष्टि तीक्ष्णता सिक्स बाई सिक्सटी से थ्री बाई सिक्सटी है तो उसको हम क्या बोलेंगे, तो उसको हम ऐसे एन पी सी बी के माध्यम से इकोनॉमिक Blindness बोलते हैं। उसमें जब कैटेगरी हम थ्री की बात करते हैं, जब आपकी विजुअल इक्विटी थ्री बाई सिक्सटी से वन बाई सिक्सटी हो तो वह सोशल Blindness की श्रेणी में आता है। जब हम कैटेगरी चार की बात करते हैं तो वन बाई सिक्सटी से perception of light, one by sixty और परसेप्शन ऑफ लाइट का मतलब ये होता है कि जब हम किसी व्यक्ति के बारे में हम बोलते हैं कि वह किसी भी लाइट को, केवल प्रकाश को अगर एक मीटर की दूरी से भी नहीं समझ पाता है। पांचवी जो कैटेगरी है नो परसेप्शन ऑफ लाइट, इसमें आप पूरी तरीके से आश्वस्त होकर के कह सकते हैं कि जो व्यक्ति प्रकाश को भी नहीं समझ पा रहा है तब हम बोलते हैं कि वह पूरी तरीके से ब्लाइंड है। तो हम इसका जो Classification है, और भी आपको बहुत सारे Classification मिलेंगे, जिसमें कि कुछ चीज़ों में आपको सिक्स बाई एटीन दिया है, वहाँ पर आपको सिक्स बाई नाइन भी मिल सकता है, वहाँ पर सिक्स बाई सिक्सटी है तो उसके बाद सिक्स बाई ट्वेंटी फोर भी मिल सकता है। तो बहुत सारे कैटेगराइजेशन इसके करने का प्रयास किया गया है, डब्ल्यू एच ओ ने अलग किया हुआ है, एन पी सी बी ने अलग किया हुआ है। तो आपको इसमें उलझने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी भी रूप में केवल ये देखना है कि हम किस व्यक्ति को Low vision कह सकते हैं, किस व्यक्ति को ब्लाइंड कह सकते हैं। तो हम सारा का सारा हमारा जो पूरी प्रक्रिया है वो विजुअल इक्विटी पर आधारित होगी। हम दृष्टि तीक्ष्णता को केंद्र बिंदु मान करके जब हम आगे बढ़ेंगे तभी हम ये कैटेगराइज कर पाएंगे कि कौन सा व्यक्ति दृष्टिबाधित है, कौन व्यक्ति Low vision का है। तो हम इसको जब आगे बढ़ करके और देखने का प्रयास करते हैं तो आप इस चार्ट के माध्यम से भी समझने का प्रयास करिए कि जो हम सिक्स बाई सिक्सटी से लेकर के सिक्स बाई फाइव तक ये जो हम कैटेगराइजेशन किए हुए हैं, उन चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा कि सिक्स बाई सिक्सटी का मतलब क्या होता है, ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड का मतलब। तो ऊपर आपको दिख रहा होगा कि एक मीटर में है और एक फीट में है, तो आप दोनों में से किसी एक का उपयोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति कहता है कि ये सिक्स बाई सिक्सटी नहीं है लेकिन ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड है, नहीं, दोनों एक ही है, केवल वो आपके मापन की प्रक्रिया में परिवर्तन करता है। तो इस चार्ट के माध्यम से अगर हम थोड़ा सा समझने का और प्रयास करें और उसको हम क्लासीफाई करने का प्रयास करें तो हम इसमें ये देख पा रहे हैं कि इसमें जो आपका जो सिक्स बाई एटीन है, आप समझने समझ रहे होंगे कि सिक्स बाई एटीन विजुअल एक्विटी वाला व्यक्ति किस कैटेगरी में आता होगा, वो ब्लाइंड है या Low vision है। आप उसको पिछले वाले लेक्चर को सुन करके समझने का प्रयास करिएगा कि सिक्स बाई एटीन का व्यक्ति ब्लाइंड है या Low vision है। तो आप जब इधर मॉडरेट Visual Impairment की बात कर रहे हैं, सीवियर Visual Impairment की बात कर रहे हैं, तो देखिए वो किस तरीके से कितने से कम की बात कर रहा है कि कोई व्यक्ति की जो दृष्टि तीक्ष्णता है वो कितना कम होना चाहिए ताकि हम उसको ये कह पाएँ कि ये व्यक्ति दृष्टिबाधित है या न्यून दृष्टि वाला है। तो आप इस चार्ट के माध्यम से भी समझने का प्रयास करेंगे तो सारी चीज़ें आपको स्पष्ट नज़र आएंगी कि हाँ, वास्तव में कौन व्यक्ति न्यून दृष्टि का होता है और कौन व्यक्ति पूरी तरीके से ब्लाइंड होता है। लेकिन ये सारी परिभाषाओं और ये सारी मापन के आधार पर हम समझने का प्रयास करते हैं तो हमें एक ही बात समझ में आती है कि इस धरती पर मानव के अंग में अगर कोई नायाब वस्तु है तो वो व्यक्ति का आँख ही है। आँख के जो बनावट है, आँख की जो प्रक्रिया है वो बहुत जटिल है। आप उनको समझने का प्रयास करें। आज हम वैज्ञानिक रूप से कितना भी उन्नत कर लें, कितनी भी हम पूरी चीज़ों को बना लें, लेकिन हम व्यक्ति के अंग को बनाने में स्वयं को जो प्रकृति प्रदत्त है उस तरीके से अपने आप को सक्षम नहीं बना पाएंगे। हम ये नहीं करें कि हम कोई अंग दूसरा नहीं बना पाएंगे, उसका सब्स्टिट्यूट नहीं बना पाएंगे, हम सारी चीज़ों को करने में सक्षम हैं, लेकिन अगर हम चाहें कि हूबहू वो चीज़ आ जाए तो हम नहीं कर सकते हैं। नहीं करने का मतलब यह नहीं कि हो ही नहीं सकता, हम नहीं कर सकते हैं, हमारी स्थिति अभी उस रूप में नहीं हुई है। लेकिन हो सकता है निकट भविष्य में कोई ऐसा व्यक्ति आए जो कि उसका सब्स्टिट्यूट, उसका पूरक आपको प्रस्तुत कर सकता है, लेकिन वो प्रकृति प्रदत्त हो ये संभव नहीं हो सकता है। तो हमेशा से आता है कि मेरे पास जो दिव्यांगता का जो प्रतिशत है वो 40 है, 20 है, 70 है, 90 है। तो हम इसको किस आधार पर तय करते हैं कि कोई उसी व्यक्ति की जो दिव्यांगता है वो 40 परसेंट। जैसा कि हमारा मेडिकल फील्ड कहता है कि कोई व्यक्ति को हम दिव्यांग तभी मानेंगे जब उसमें दिव्यांगता की जो श्रेणी है वो 40 परसेंट तक हो। तो 40 परसेंट का मतलब ये है कि हम 30 परसेंट तक को हम छूट दे रहे हैं कि आप अगर 30 परसेंट तक हैं तो आप डिसेबिलिटी की कैटेगरी में नहीं आते हैं, या 20 परसेंट तक है तभी नहीं आते हैं, या फिर 10 परसेंट तक है तभी नहीं आते हैं। तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि हमने 40 से क्यों सेट किया। ये आपके लिए प्रश्न मैं छोड़ रहा हूँ कि आप इसको सोचिएगा कि हम 40 से क्यों सेट किए होंगे, या फिर हमें क्यों लगा ऐसा लगा होगा कि अगर किसी व्यक्ति में देखने और समझने की क्षमता 40 परसेंट तक है तो हम उसको कहेंगे कि नहीं ये दृष्टिबाधित है। तो आप इस चार्ट के माध्यम से भी समझ सकते हैं, या दृष्टि दिव्यांग तभी मानेंगे जब उसकी दिव्यांगता 40 प्रतिशत तक हो। तो जब हम 40 प्रतिशत की बात करते हैं तो हमारा उस 40 प्रतिशत से क्या तात्पर्य होता होता है या क्या हो सकता है, आप इस चार्ट के माध्यम से देखने का प्रयास करेंगे कि अगर जिस व्यक्ति की विजुअल एक्विटी, ठीक है, ये राइट वाला रो है और वो लेफ्ट वाला रो है, तो आप इन दोनों के माध्यम से समझने का प्रयास करिएगा कि जिस व्यक्ति के राइट आइज की visual acuity six by twenty four और लेफ्ट आइज की सिक्स बाई ट्वेंटी फोर है, वो व्यक्ति चालीस परसेंट दिव्यांगता है। अगर ये व्यक्ति की visual acuity three by sixty left और थ्री बाई सिक्सटी राइट है तो उसकी जो दिव्यांगता है वो सत्तर प्रतिशत हो जाएगी। अगर उसकी लेफ्ट और राइट आइज की visual acuity one by sixty और वन बाई सिक्सटी तो उसकी दिव्यांगता नब्बे प्रतिशत हो गई। अगर किसी व्यक्ति की राइट और लेफ्ट आइज की जो विजुअल एक्विटी है वो परसेप्शन ऑफ लाइट, अगर वो लाइट को भी नहीं समझ पा रहा है तो उसकी जो दिव्यांगता है वो हंड्रेड प्रतिशत हो जाएगी। तो आप इस चार्ट के माध्यम से भी देख करके समझने का प्रयास कर सकते हैं कि कैसे कैसे हम किसी को दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ हम किस तरीके से किस व्यक्ति को किस कैटेगरी में रखना चाहें और क्यों रख सकते हैं, तो आप इस चीज़ को भी समझने का प्रयास कर सकते हैं। और इसके माध्यम से भी हम कह सकते हैं कि इस व्यक्ति में इतनी दिव्यांगता है और इतनी दिव्यांगता के बावजूद ये व्यक्ति इस रूप में कार्य कर रहा है। तो इस तरीके से बहुत सारी बातों को हम समाहित करते हुए आज हमने समझने का प्रयास किया कि दृष्टिबाधित व्यक्ति कौन है, न्यून दृष्टि का व्यक्ति कौन है। जनरली हम आज इसी दो बिंदुओं पर अपनी बात समाहित करने का प्रयास कर रहे थे। आगे हम और भी देखने का प्रयास करेंगे कि इन व्यक्तियों की पहचान कैसे करें, इन व्यक्तियों को असेसमेंट कैसे करें, हम कैसे किसी व्यक्ति को कह सकते हैं कि ये व्यक्ति ब्लाइंड है, ये व्यक्ति Low vision का है। तो ऐसी तमाम चर्चाएं होती रहेंगी, हम आपके बीच फिर से आएंगे। अगर आपके अलग से कोई जिज्ञासाएं हों, आपको लग रहा हो कि इसमें हम कुछ बातें हमें समझ में नहीं आई हों, या फिर मुझे ये समझ में आ रहा था लेकिन इसका मतलब कुछ और भी हो सकता है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी जिज्ञासाओं को प्रस्तुत कर देंगे। तो मैं जैसे ही अगले लेक्चर में आऊँगा तो उनको समाहित करके मैं आगे बढ़ने का प्रयास करूँगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।